मारनी इंडिया स्टूडेंट्स आज जसी बढ़ांगे मडियां तों दूर कहानी जेडी के रगबी टांड जी दी लिखी होई है रगबी टांड जी ने में इतिहास पंजाब युनिवरस्टी चंडी गरतों की थी फिर अंगलैंड चले गए अंगलैंड रेंद्यां ने पी एच डी दी डिगरी प्रापत की थी ओथे रेंद्यां अंगलैंड दी खुशाले दे पिछे जो जीवर नोना ने देख्या है मैसूस कीता उस नोना ने अपनिया कहानियां दे रही पेश कीता गा के केस्तरा जड़े लोक ने रोजी रोटी कमान दे चकर वैच वदेशा वैच जान देने ते उत्थों जाकी आपनी पंजाबी ते पंजाबी तारती नावनों बेलकोल टोट जान देनेंगे ते ओथे जड़े बच्चे जनम लेंदेने, ओभी ओथों दे रांग बेचे रंगे जानदेने, तो अपनी सब्याता पापा पंजाबी सब्याता तो बेलकोल दूर हो जानदेने तो उत्थे जड़ी है के इस तरह पदार्थ को दोड़ जड़ी है लगी होई है पैसे दे पिछे लोग पाजनाट का रहे ने आपो अपने कमा देवे सारे रुज़े होई है क्योंके पैसा कमाँ दी दोड़ एनी ज़ादा है कि किसे कोल किसे दे लई वेल नहीं ति जड़े बज़र्ग लोग ने होते ओ अपने एकले पांदी जिंदिकी दा संताप ओग देने उन्हानों अपनी जिंदिकी जड़ी है ओ मड़ियां तो भी दूर वारगी लग दिया मड़ियां बचो शमशान कार्ड जित्थे के मुर्दयां दा संसकार किता जान्दा मुर्दयां नों दफुनाया जान्दा जित्थे चोप शाहिं दिया ओस्तों भी दूर दी जड़िया चीज लग दिया क्यों कहने के मड़ियां वेचना फिर भी तप पॉंदिया हवा वाग दिया पांची चैक देनेंगे ऐस तरह जिड़ागा के बज़रगां दे को जिड़ागा बैठन दे लई गल कारन दे लई किसे को भी कोई समा नहीं है ता जिड़ने वो सख सुख सोब्ता हूंदे बावजूद सुख उराम हूंदे बावजुद वी वो एकल्ले पांदी जिंदिगी दाज़रागा संताव पॉग देने था इस स्था मडUS अधने तो दो जिड़ी कहाणि दे लएच भी अजेहा ही संताव दिखाया गया गया के कहानी दी मुख पातर मासी जो के बलवान तराई दी माएं ते कहानी कार जो मैए पातरा ओछ नू मासी के के बलानादागा ते अंगलयाँ रहन दे होया पलवान सेंग नू पच्छीस साल हो गए呢 जदों वापस पंजाब आनदाए ता औस दी मा पाव जो मासी है उसनु इडिया ताने दिन दिया नोहोरे मार दिया के सारयां दे पुत्रा ने अपनिया मामा नुँ अपने कोल बलालया ते उसने आज ताक उसनु अपने कोल नहीं बलायागा ता अखील बल्वांतराई अपनी मादी इच्छा पूरी करन लेई उसनु अपने नाल अंगलेंड लेया अंगलेंड पोजद्या ही पहले अंतवार बल्वांतराई ते उसती पतनी बिंदू ते उन्ना दे तैन बच्चे ते खास महमान मासी नु लेखक ने अपने कार खाने मासी बहुत सोनी औरसी, पांच पोट, चार अंच, लंबी ना मोटी ना पतली, वाल बहुत चिटे, कूले ते चमकीले, मोटी आखा, तिखा नाख, ते पतले मिहीन बोल. मासी ने पहली मेलनी वेची सबनू अपने प्यार नाव कीले, उसने कहाणी कार दी पतनी नाव रेश्टेदारी काल लेए, क्यों मासी पाकिस्तान ते रावल पिंडितू आई सी, ते कहाणी कार दी पतनी भी रावल पिंडिते सी. ता लेखक दी पतनी नू मासी ने आपनी पाँजी कहना शुरू कार देता, इसे मेलनी वेची असी वीकेंदे मासी नू बिविदी थांते मासी ही कहना शुरू कीता. मासीदे पुतर बलवांत राई ने आपने शपाष्ट सुभा आदे उनसार गाल की थी ते केहा के असीता सारा देन कम्मा देवे चरुजे हुए हैं पाव कुत्ते दी मौत मरन वाली लोकां तुसी आपना देल आप ये थे लुगाणा है जे कदी तुसी उदास हो ता एनना नू फोन कर लेना पाव क्योसता जो दोसता कहानी कारा क्यों ना नू फोन कर लेना ए तुहाड़ी खाबर सार लेल्या करनागी मासी दा सबाब बहुत मलापड़ा थे मिठ्ठा सी अगले एंतवारसी मासी नू मंदर जान गुर्द वारे जान लई पुछिया ता मासी ने कहा के स्वेरे गुर्द वारे ते शावन नू मंदर जान वांगे उसने कहा के फर्क जो फर्क का एज वाली जो बमारी होता हुने चलिया मासी कहन दी कि उधर साड़े पाकस्तान वालता हिंदुआ नो गुर्दवारे नाल बहुत प्यार है ओ अपने एक पुत्तर नो जुरूर सेख बना दे हान मैं ते मेरी पत्नी ने मासी नो गुर्दवारे जान ले किया पलवांत राए ते उस दे बच्चेया नो भी गुर्दवारे जान ले पुछे आ गया उनना ने कोई ना कोई बहाना लाके टा जेता मासी प्राणे समया दी और तसी वो मेरी पत्नी नो पचके लंगर हाल वे चली गई मासी ने एपरन बनने आते रोटियां पुकोनिया शुरू कर देती है मासी देना कमा दासर सेवका दे नाल नाल परदान ते वी प्या उसने मासी नो हरोज गुर्दवारे आन ले किया इसे तरह मासी ने मंदर वेच वी पजन गाए ते तूड़ा पाट देती है मंदर दा पर दा आनवी मासी तो बहुत प्रवावत हुए मासी नो अंग्लाइन दे रेन सेंते सफाई ने बहुत प्रवावत कीता बनीर्दून के मासी अंग्लाइन दी तूलना सफ़क नाल करना लगभी जदो लेखक ने मासी नू किया कि एत्थों दा मौसम बहुत पेड़ा है ता मासी ने इंडिया दे सर दी ते गर्मी दी तोलना अंगलैंड नल कर देया किया कि एत्थों दे मौसम नू की होया है मासी ता अंगलेंड दी दवानी हो गई सी ते वो सारी ही जिंदगी अंगलेंड वैच गुजारनी चौन दी सी एक दिन लेखक बमार हो गया ते कार वैच चकला सी उसने मासी नू फोन कार देता मासी खड़ी कड़ोती ही लेखक दे कार पौँच गई ते लेखक दा हाल चाल पुछेया ते जदो लेखक ने कहा के ए मडियाँ वर गी चप उसनों खान नू आँदी है ता मासी नो उस दिये गल पसंद नाई उसने लेखक नूए हो जए नैश बोल बोलन तों रोकिया पर आज मासी नो पता नहीं की होया सी के लेखक मासी दे कर जानदा होया सोच रहा सी के जदो मासी दे कर पहुंचया तो उसनों लगया के मासी कोर अदासी दे वेच डिगी होई है खुवच पाव के कोर अदासी दे कुवच डिगी होई सी पूरी उदास सी मासी दा देल अंगलेंड दे कलता तो कब्रा गया उस दे नूंते पुतर कोल मासी नाल गाल करन दा कोई समा नहीं सी ना ही मासी दे पोते पोतियान उस नाल कोई प्यासी पाव के दादी नाल कोई मोसी मासी लेक दिया मेंतां कर दी होई कहन लगी क्यों किसे ना किसे तरीक के उसनों इंडिया वापस पजबा देवे लेखक ने जदो हां किया ता मासी दे चेरे ते रौन का गए उसनों कुछ दर्वास मिलिया वो अंगलैंड बारे कहन लगिये ता कोई मडियां तो भी दूर दी शेय है मडियां विच्ता फिर वी चड़ दी तो अप आजान दिया वा वाग दिया पांची चेक दे हां इस कहाणी राही लेखक ने जो वदेशा दी खुश हली पीछे जो वेदना जो दर्द शुपया है पाव के जो एकल्ले पान दी जिंदिगी दा संताप शुपया होया है उसनों बड़े कलापुरंटा अंगनाल ब्यान कीता इस पदार्थक दोड़ वेच एक संवेदन शिल व्यक्ति कि में एकल्ले पान दा दुख भोगदा आले दवाले पामें बहुत ज़दा सुख रामा, सुख सुहूलता ने, चंगे कार ने, गड़िया ने पर इनने ज़दा सुख सुलता हों दे बावजुद भी जो आत्मा एकल्लिया बे रामा, बे चैन रहें दिया है बच्चेव अमीद है कि तो आन्नों एक आहानी दासार समझ जा गया होवेगा थेंक्यू